दोस्तों, आज की computer tips शुरू करने के पहले ट्रेलर देख लीजिए। अगर आपको ट्रेलर पसंद है तो ही आप पिक्चर देखेंगे, सही है ना? तो यहाँ पे देखिए, मैंने मेरे कंप्यूटर में दिस पीसी यानी विंडोज एक्सप्लोरर विजिट किया है और जिसमें मेरे पास सी ड्राइव और डी ड्राइव दो ड्राइव दिखाई दे रहे हैं और मैं चाहता हूं कि यहाँ पे और दो ड्राइव क्रिएट करूं। तो ये देखिए, यहाँ पे दो और ड्राइव मैंने क्रिएट किए, ई ड्राइव और एफ ड्राइव। लेकिन ये मैंने कैसे क्रिएट किए ये आप जानने में जरूर इंटरेस्टेड रहेंगे। साथ ही में मैं ये भी दिखाना चाहूंगा कि डी ड्राइव के अंदर मेरी कुछ इंपॉर्टेंट फाइल है और ये फाइल्स मैं किसी को नहीं दिखाना चाहता, तो मैं ये डी ड्राइव को गायब करना चाहता हूं। तो ये लो, ये भी काम हो गया, डी ड्राइव गायब हो गया। लेकिन इसे मैंने हाइड कैसे किया ये भी अगर आप जानना चाहते हो तो आज का वीडियो आपके लिए है, जिसे जानकर आप अपने दोस्तों को इंप्रेस कर सकते हैं। तो ये ड्राइव कैसे तैयार करते हैं और इसमें से कोई ड्राइव हाइड करना है तो कैसे हाइड किया जाता है, अगर आपको नहीं पता है तो आज का वीडियो आपके लिए है। लेके आया हूँ कंप्यूटर हार्डवेयर का एक और ट्यूटोरियल Complete technology चैनल पे। मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताऊं कि अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिले और आप कंप्यूटर में स्मार्ट बने। साथ ही में मैं आपको बताऊं कि हमारी website learnmopro dot com जहां पे हार्डवेयर का कोर्स लॉन्च हो गया है और बहुत ही कम दाम में ये कोर्स आपके लिए मैंने अवेलेबल करके रखा है। बहुत सारे ट्यूटोरियल्स इसके अंदर आपको प्रैक्टिकली सीखने मिलने वाले हैं, जाकर आप खुद ही चेक कर सकते हैं इसके अंदर आपको क्या-क्या सीखने मिलने वाला है। और इसका वेबसाइट का ऐप भी लॉन्च कर दिया है जो कि आप प्ले स्टोर पे सर्च कर सकते हैं, राइट। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर चेक कीजिएगा। फिलहाल अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। सो चलिए दोस्तों, जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि हम अपने कंप्यूटर के अंदर जो ड्राइव रहते हैं, जैसे ये दिस पीसी यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, या विंडोज़ ई प्रेस करने से भी दिस पीसी ओपन होगा, ये आपको पता ही होगा। मैं फिलहाल ओपन करके दिखा रहा हूँ। दिस पीसी मैंने ओपन किया और इसमें सी ड्राइव और डी ड्राइव ऐसे दो ड्राइव आ रहे हैं। ये लोकल डिस्क ड्राइव रहते हैं। बेसिकली आपको सी ड्राइव जो दिखाई दे रहा है वो लोकल डिस्क ड्राइव जिसमें आपकी विंडोज़ की फाइल स्टोर होती है, विंडोज़ इंस्टॉल होता है, विंडोज़ का लोगो भी आपको दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे लोकल फाइल आपकी स्टोर होती है। आगे के जितने भी ड्राइव रहते हैं, D drive, E drive, F drive. तो आप और भी ड्राइव तैयार करना चाहते हैं तो कैसे तैयार कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मेरे पास सी और डी ड्राइव है, मैं ई, एफ, जी ऐसे बहुत सारे ड्राइव मैं तैयार करना चाहता हूँ और हर एक ड्राइव में अलग अलग फाइल्स में रखना चाहता हूँ। तो वो ड्राइव्स आप कैसे बना सकते हैं ये पहले हमें देखना है। तो यहाँ पे मैं इसे मिनिमाइज कर देता हूँ और मैं दिस पीसी जो आइकॉन दिखाई देता है ना कंप्यूटर के ऊपर, इसके ऊपर राइट क्लिक करना है आपको। याद रखिए, इसके ऊपर राइट क्लिक कीजिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक मैनेज ऑप्शन आ जाता है। जो भी चीज़ें बताता हूँ यहाँ पे जूम करके दिखा रहा हूँ आपको, मैनेज ऑप्शंस पे क्लिक करना है। जब आप मैनेज पे क्लिक करते हैं आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स आता है और इसमें हमें जाना होता है डिस्क मैनेजमेंट में। यहाँ पे दिखाई दे रहा है डिस्क मैनेजमेंट ऑप्शन, मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पे ये लोड हो जाएगा डिस्क मैनेजमेंट। ये डिस्क लोड हो चुकी है। तो इसमें सी ड्राइव कितना जीबी है, डी ड्राइव कितना जीबी वो आपको दिखाई दे रहा है। तो मेरे पास सी ड्राइव है वन हंड्रेड जीबी लगभग और डी ड्राइव मेरे पास नाइन जीबी। तो ठीक है, ये डेटा आपको दिखाई दे रहा है कि किसका कितना जीबी डेटा है। लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ आपको नोटिस करनी कि कितना जीबी फ्री है सी ड्राइव या डी ड्राइव में, क्योंकि मुझे अगर एक्स्ट्रा पार्टीशंस तैयार करने, एक्स्ट्रा ड्राइव बनाने हैं हार्ड डिस्क के अंदर या फिर आपके एसएसडी के अंदर, जो भी आप ड्राइव यूज़ कर रहे हो स्टोरेज के लिए, उसमें अगर आपको एक्स्ट्रा पार्टीशन करने हैं तो आपको फ्री स्पेस ढूंढना है, तो आपको सी ड्राइव में कितना फ्री स्पेस है वो आपको देखना होगा। तो सी ड्राइव में आपको फ्री स्पेस मिल रहा है 68 जीबी, बाकी का डेटा मेरा विंडोज़ फाइल वगैरह पड़ा है उसमें, तो 68 इसमें फ्री है। मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि सी ड्राइव में आप कम स्पेस रखो, 68 ठीक है, फ्री बहुत अच्छा है, लेकिन फिलहाल मैं इसमें कुछ और ड्राइव बनाना चाहता हूँ तो मैं इसमें से 10 जीबी अलग सा निकालना चाहता हूँ। सो मैं 10 जीबी अलग निकालता हूँ, उसके पाँच पाँच जीबी के दो ड्राइव बनाता हूँ। आप जितना चाहिए उतना निकाल सकते हैं। अगर आपका मेरा ये एस एस डी ड्राइव है और एस एस डी ड्राइव के कारण ये स्टोरेज कम है, वन ट्वेंटी जी बी का मैंने एस एस डी इसमें लगाया है। आपका अगर एच डी डी है पाँच सौ जी बी का या फिर हज़ार जी बी का यानी वन टी बी का, तो आप जितना चाहिए उतना पार्टीशंस कर सकते हैं, आपके पास ज़्यादा फ्री स्पेस अवेलेबल रहेगा। मेरे पास sixty eight G B free space है, आपको दिख रहा है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, ड्राइव पार्टीशंस करने के लिए, यानी सी ड्राइव के अंदर जो फ्री स्पेस है उसमें से कुछ स्पेस मैं निकाल रहा हूँ और ड्राइव बनाने के लिए, यानी sixty eight G B free space है उसमें से दस जी बी साइड में निकालना है मुझे। तो निकालने के लिए करना क्या है, यहाँ पे इस सी ड्राइव को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये सिलेक्टेड है। अब इसके ऊपर मैं राइट क्लिक करूंगा। राइट क्लिक करते यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा श्रिंक वॉल्यूम। श्रिंक वॉल्यूम पे क्लिक करना है, आपको दिखाई दे रहा है श्रिंक वॉल्यूम, राइट। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने एक और डायलॉग बॉक्स आएगा। इसे थोड़ा सा टाइम लगेगा, एच डी डी है मतलब आपकी हार्ड डिस्क है तो टाइम लग सकता है, एस एस डी में क्विकली आता है, थोड़ा सा वो डिपेंड करता है कि हार्ड डिस्क कब का है आपका, बहुत पुराना है तो थोड़ा सा और टाइम लगेगा। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है enter the amount space to shrink volume, तो एम बी में एंटर करो अमाउंट स्पेस मेगाबाइट में। फिलहाल सत्तर हज़ार एम बी लगभग वो फ्री बता रहा है, राइट। तो सत्तर हज़ार पाँच सौ एम बी फ्री है, तो इसमें से हम दस हज़ार वाला मतलब लगभग दस जी बी, लगभग दस हज़ार मतलब लगभग दस जी बी का स्पेस साइड निकाल रहे हैं। तो दस हज़ार एम बी मैं यहाँ पे साइड में श्रिंक कर रहा हूँ। तो चलिए इसे श्रिंक बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे दस हज़ार लिखेंगे, यहाँ पे श्रिंक बटन पे जैसे मैं क्लिक करूँगा ये प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी और क्विकली आपको एक नया ड्राइव बनते हुए दिखाई देगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप एक नया ड्राइव बन गया और ये अनअलोकेटेड स्पेस आया है, ब्लैक में दिख रहा है ना आपको अनअलोकेटेड, मतलब आपने अभी तक इसे अलोकेट नहीं किया। ड्राइव तो बन गया आपके कंप्यूटर के लिए, लेकिन ये असाइन नहीं किया आपने, इसे अलोकेटेड नहीं किया है। आई मीन टू से जैसे ये सी और डी असाइन है तो इसे भी एक नाम असाइन करना पड़ेगा। तो चलिए इसके ऊपर राइट क्लिक कीजिए और राइट क्लिक करने के बाद इसे असाइन करने के लिए न्यू सिंपल वॉल्यूम आप कर सकते हैं। न्यू सिंपल वॉल्यूम पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक कीजिए। अब नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद वो पूछ रहा है कि ये ड्राइव कितने जीबी का आपको बनाना है, पूरे के पूरे दस हज़ार एम बी का बनाना है, मतलब दस जीबी का, तो आप रखो इसे ऐसे ही।
नियर अबाउट दस जी बी तो वो बन जाएगा। लेकिन मुझे क्या करना है, इसे पाँच हज़ार मतलब पाँच जी बी लगभग पाँच पाँच जी बी है लगभग। ओके एग्जैक्टली नहीं। सो पाँच हज़ार एम बी तक मैं यहाँ पे ले रहा हूँ और इसे मैं नेक्स्ट कर रहा हूँ। नेक्स्ट करने के बाद इसे कौन सा लेटर असाइन करना है, आप कितने ड्राइव तैयार कर सकते हैं अगर आपका ऐसा सवाल है तो जितने लेटर्स यहाँ पे खाली पड़े हैं, जैसे आपने ऑलरेडी असाइन किया है डी ड्राइव को, राइट, और सी ड्राइव को, तो उसके अलावा यहाँ पे डी और सी नहीं दिख रहे आपको, लेकिन बाकी सारे अल्फ़ाबेट दिख रहे हैं और इतने ड्राइव आप बना सकते हैं। तो मैं फिलहाल इसे ई नाम देना चाहता हूँ। ओके, ई नाम मैंने यहाँ पे दे दिया और इसे मैं नेक्स्ट करता हूँ और उसके बाद format this volume with N T F S technology, new technology file system, ये एन टी एफ एस मतलब ये होता है। और इसे नेक्स्ट करना है, ऐसे रहने देना है, बाकी कुछ नहीं, नेक्स्ट नेक्स्ट फिनिश कर दो, बस सिंपल कहना है मेरा ये। तो इससे एक ड्राइव आपका बन गया और ई ड्राइव यहाँ पे ओपन भी हो गया, दिखाई दे रहा है। अगर आप दिस पीसी पे क्लिक करते दोबारा तो आपके पास एक और ड्राइव आ चुका है। लेकिन यहाँ तक हमारा तरह खत्म नहीं हुआ है, हमें और एक यहाँ पे अनअलोकेटेड स्पेस मिल गया पाँच जी बी का, लगभग पाँच जी बी का, क्योंकि एक हज़ार चौबीस एम बी मतलब एक जी बी, तो इसके हिसाब से थोड़ा सा पाँच जी बी के आसपास ही है। So right click, new simple volume, next करो, नेक्स्ट करो और नेक्स्ट करके यहाँ पे ड्राइव का नाम भी असाइन कर लो जो चाहिए हो, नेक्स्ट करके नेक्स्ट करके फिनिश करो, दैट्स इट. इतना सीधा और सिंपल स्टेप है दोस्तों नया ड्राइव तैयार करने के लिए। अगर आपके कंप्यूटर में, लैपटॉप में पहले से एक ही ड्राइव है जिससे आप परेशान हो चुके हैं, यार सी ड्राइव में सभी के सभी फाइल रख दो, क्योंकि क्या होता है कि कई बार हमें सी ड्राइव फॉर्मेट करने की भी ज़रूरत पड़ती है जब विंडोज़ प्रॉपर नहीं चलता है या कुछ भी होता है, तो ऐसे में आपका डेटा वहाँ पे फिर मूव करो, ये करो, वो सब झंझट बोलते हैं ना, वो रहता है। सो, अगर आप ऐसा करते हो, आपके पास पहले से ड्राइव और उसमें आपके फाइल्स रखते हो तो प्रॉब्लम नहीं है, सी ड्राइव को आप आराम से फॉर्मेट मार सकते हैं। तो इसीलिए पार्टीशंस करना ज़रूरी है, डी ई एफ। तो मैंने यहाँ पे इतने सारे पार्टीशन कर लिए, लेकिन अभी मुझे डी ड्राइव में कुछ इंपॉर्टेंट फाइल है जो कि मुझे हाइड करनी है। डी ड्राइव के अंदर इंपॉर्टेंट फाइल आपको दिखाई दे रही है and I don't want to show these files to people, तो मैं ये ड्राइव डिलीट नहीं करना चाहता हूँ, हाइड करना चाहता हूँ, तो वो भी हम कर सकते हैं। तो टिप्स नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं। अब computer tips टू की तरफ तो बढ़ेंगे दोस्तों, लेकिन एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके लिए मैं जरूर देना चाहूँगा जो आपकी काम की इंफॉर्मेशन है। यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर हमारी वेबसाइट आपको दिखाई दे रही है लर्नमोप्रो डॉट कॉम, जो मैंने विजिट की है, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दी है। यहाँ पे चल रहे ढेर सारे कोर्सेज और इसका ऐप भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड ऐप नाउ पे क्लिक करके डाउनलोड कीजिए या गूगल प्ले स्टोर पे आप लर्न मोर सर्च कर सकते हैं, यहाँ से इस ऐप को डाउनलोड कीजिए। यहाँ पे आपको मिलेगा क्या, बेसिकली इस वेबसाइट में आपको बहुत सारे कोर्सेस मिलेंगे। ऐप डाउनलोड और रजिस्टर करने के बाद आप फ्री में Microsoft Publisher, Microsoft PowerPoint course access करके सीख सकते हैं और Certificate भी ले सकते हैं। साथ ही में कंप्यूटर हार्डवेयर का कोर्स 111 लोगों ने अब तक ज्वाइन किया है और जो चल रहा है बहुत ही कम प्राइस में, तो आप इसे भी इनरोल कर सकते हैं, जिसमें आपको कंप्यूटर की जिसमें आपको कंप्यूटर को असेंबल करने से लेकर हर एक चीज़ को डिटेल में बताया। आप यहाँ पे कोर्स के टॉपिक चेक कर सकते हैं, क्या-क्या उसमें पढ़ाया जा रहा है। यहाँ पे सारी चीज़ें प्रैक्टिकल होगी, कोई थ्योरेटिकल बात नहीं, और सारी की सारी चीज़ें प्रैक्टिकली मैंने दी है इस कोर्स के अंदर आपको। इसके अलावा और सारे कोर्सेस है, इसके अलावा बहुत सारे कोर्सेज और भी आपको वेबसाइट पे दिखाई देंगे। आप इंटरेस्टेड रहेंगे एक्सेल कोर्स, एम कोर्स या फिर Video editing and all courses में, तो यहाँ पे ज़रूर इनरोल कीजिए। कम प्राइस में बहुत सारे कोर्सेज चल रहे हैं, डेफिनेटली आपको पसंद आएंगे दोस्तों। फिलहाल तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते, जो है computer tips number two, how to hide drive. तो यहाँ पे करना क्या है ड्राइव हाइड करने के लिए दोस्तों, सिंपल है, सिंपल है, आपको वही मैनेजमेंट में जाना है, कंप्यूटर मैनेजमेंट में, और वहीं पे हम यहाँ पे डी ड्राइव को सिलेक्ट करेंगे। दिखाई दे रहा है, हम बेसिकली ड्राइव को हाइड नहीं करते क्योंकि नॉर्मली फाइल को हाइड कर रहे हैं तो आप राइट क्लिक करते हैं और हिडन ऑप्शन करते हैं। हम यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और इस ड्राइव का जो नाम है ना वो लेटर पाथ को हटा देंगे। कैसे? चेंज ड्राइव और लेटर पाथ में जाएंगे और इसका नाम हमें बदलना है तो बदल सकते हैं। यहाँ से डी की जगह आप दूसरा नाम रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। देखिए डी की जगह आप दूसरा कुछ और रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं चेंज बटन पे क्लिक करके। लेकिन मैं फिलहाल के लिए इसका नाम ही रिमूव कर रहा हूँ और एक मैसेज भी आपको आएगा, some programs that rely on drive letters might not run correctly, are you sure you want to remove this letter drive letter. अगर आप हटाते हो तो इस ड्राइव पे जो प्रोग्राम चल रहे हैं वो बाद में नहीं चलेंगे। तो याद रखो कि इसके ऊपर कोई फाइल कहीं पे लिंक रहेगी तो वो चलने वाली नहीं है। फिलहाल हमें इसमें इंपॉर्टेंट फाइलें बस शो नहीं करनी है, इसलिए मैं इसे यस करता हूँ और यस करते ही वो ड्राइव का नाम हट गया। ड्राइव का डेटा इसी में ही इस लोकेशन पे पड़ा है, न्यू वॉल्यूम के अंदर, याद रखिए इस लोकेशन पे वो ड्राइव पड़ा है, उसकी साइज भी याद रखना है आपको। अब मैं अगर दिस पीसी में जाकर विंडोज एक्सप्लोरर दिस पीसी में जाकर आपको दिखाऊं तो वो ड्राइव गायब है, डिलीट नहीं किया है मैंने, ड्राइव है सी ई और एफ ही दिख रहा है। डी ड्राइव गया कहाँ? गया कहाँ? क्योंकि उसे हमने टेम्पररी बेसिस पे हाइड किया है। और फिर से दोबारा अगर शो करना चाहता हूँ तो मैं right click change drive letter path और यहाँ पे ऐड करो, उसको जो लेटर पाथ देना है ऑलरेडी उसे डी असाइन हो रहा है, आप दूसरा भी बदल सकते हैं वहाँ पे क्लिक करके ड्रॉप डाउन से। फिलहाल हम ओके करेंगे और ये नाम असाइन हो गया और ये ड्राइव दोबारा आ जाएगा। इसे रिफ्रेश करो, यहाँ पे आपको दिखाई देगा, राइट। सो ड्राइव कैसे हाइड करते हैं? बेसिकली ड्राइव हाइड करने के लिए राइट क्लिक प्रॉपर्टीज में नहीं जाना है, आपको मैनेजमेंट में जाना है। और मैंने आपको मैनेजमेंट अच्छी तरह से बताया कि डिस्क का पार्टीशन कैसे करते हैं, ड्राइव कैसे हाइड करते हैं। सो डेफिनेटली आपको ये दोनों टिप्स पसंद आई होगी और पसंद आए तो आपने लाइक शेयर और कमेंट जरूर किया होगा। डिस्क्रिप्शन में हमारे चैनल के हमने लिंक दिए हैं, हमारा कंप्यूटर हार्डवेयर का कोर्स चल रहा है वेबसाइट के ऊपर, जो कि आपको पता ही है, जाकर ज्वाइन कीजिए, लर्न मोर ऐप को डाउनलोड कीजिए, डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया आपके लिए। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और मेरे जितने भी चैनल है डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिए उसे भी चेक कीजिएगा। Bye bye guys.